ओम स्री गनी शायनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार जुलाई मंगलवार के रासी फलके बारे में कि यह दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थगी महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कैपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आर्थिक इस्तिति आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली हैं और धन प्राप्ति के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें, कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें, ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके, धन्यधान प्राप्ति के उदेश्यों की आज पूर्टी हो सकती है, जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा, दोस्तों सा अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे, तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा, युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से राहत मिलेगी, आज दो फैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल हैं, दिन की अपने ही अपने महत्पकून कार्रों से संबंदित रूप रेखा आप बना ले, संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक राहत आपको मिलेगी, दोस्तों कुछ समय से आप अपने अंदर अधबुद परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे, अंदर छिपी प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें, इस समय की की गई महनत के निकट भविस्थे में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं, दोस्तों आज किसी काम में एप्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं, अपने काम के प्रति एकागर चित रहें, इसके लिए कोई छोटी यात्र भी आपको करनी पड़ सकती हैं, विध्यारतियों को भी किसी कमपटीशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव ना हैं, दोस्तों इस समय की की गई महनत के उचित परिणाम हासिल करने के लिए कर्म प्रधान तो होना ह पड़ेगा, इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें, अगर प्रॉपर्टी संबंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं, तो आज उसके फली भूत होने का समय आ गया है, जी हदोस्तों आज भाग्य आपके पक्ष में हैं, पिछले कुछ समय से जिन कार पूरा होने का समय आ गया है, आपको अपनी महनत के अनुरूप उचित पैरणाम आज हांसिल होने वाले हैं, जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा, दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है, दोस्तों परिवारिक विवादों से आ आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाए रखने के प्रियास करें, ताकि घर परिवार में शुक शांती समर्दिक की प्राप्ती हो और घरेलू विकास संभव हो सके, माता पिता का ख्याल रखें, किसी भी तरह की समस्या होने पर उनका ख्याल आप विसेश रूप से रखें, दोस्तों साथिसाथ किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विग्ण पढ़ सकता है, और कुछ उपलब्दियां भी हाथ से निकल सकती हैं, जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है, परन आप अपनी कोई महत्पपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं, इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरवाई ना वरतें, दिल की बजाए दिमाग से निर्नेलें, भविस्य की चिंता को छोड़कर वरतमान गत्य विद्यों पर ध्यान अधिक के इंद्रित रखें, ऐसा करना आपके लिए अवश्य ही लाबदाएक साबित होगा, कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती हैं, इसलिए अपने विचारों को सकारात्मक रखना अतियावशक हैं, आज कोई पेमेंट भी आपको करनी पड़ सकती हैं, जिसकी वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर हो सकती हैं, दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपकी लव लाइफ के सी रहने वाली हैं, दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगेदर होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा तथा परिवार के लोग भी खुश रहेंगे, दोस्तों साथ इसाथ परिवार में कुछ व्यचारिक मतवेद भी रहेंगे, इसलिए अपने व्यस्तम समय में से कुछ समय परिवार के साथ भी व्यतीत करें दोस्तो परिवार का वातावरन आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में सात्विक्ता रखना आवश्चक है साथ साथ पती पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पूर्ण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरन खुसनुमा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गति विदियों में छोटी छोटी परिशानियां आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से कार्रूमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा रहेगा जहां दोस्तों आज वैवसाइक गतिविदी पर पैनी नजर रखें लापरवाई की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमान जनक इस्तितियां भी उत्पन होने की आसंका है नोकरी पेशावाले ध्यान रखें कि उच अधिकारियों के साथ संबंद खराब ना हो आज का दिन पेमेंट कलेक्शन करने और मारकेटिंग के लिए अती सुब है क्योंकि रुकी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याएं हल होंगी नोकरी पेशावाले ध्यान रखें के उचित परिश्रम के आधार पर तर्रकी के योग बन रहे हैं दोस्तों साथ साथ किसी अन्यान व्यक्ति से अचाना के घनिश्टता होगी और कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वैवसाइक गतिविदियों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पेशा व्यक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समालखर रखने की आवश्च रखता है वे ध्यारतियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने बाला है साथी साथ कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तैयार कर सकते हैं जिससे आने वाले समय में आपको अवस्य ही फाइदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो ठकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उचित खानपान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सोस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद शिरी राम लिखी लाल रंग की दोहजा जिया दोस्तो आपको लाल रंग की दोहजा लेनी है जिस पर प्रभू शिरी राम का नाम लिखा हो इसके बाद आप इस दोहजा को भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाकर भगवान बजरंग बली जी को चड़ा दें और अपनी मनों काम नए मांगे जा दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे और आपको ऐसा करने से सीग रही सुब फरो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कार्रे बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान बजरंग बली का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै बजरंग बली अवश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद